मैं हूं आपके साथ aman chopra और आज ये विशेष ब्रॉडकास्ट है, स्पेशल ब्रॉडकास्ट है, जो अभी अभी आपने शो देखा, Lal Qiley se Goonj. देखिए, शून्य से शिखर की कहानी, और जिस तरह से anupam kher ने बताया कि भाई भारत की सबसे बड़ी, मतलब दुनिया की सबसे बड़ी और वाइब्रेंट डेमोक्रेसी बनने का ये जो पूरा सफर है, पूरी गौरव गाथा आप कह लीजिए, और अमृत काल के 75 साल की पूरे भारत की ये कहानी, स्वतंत्र भारत की ये कहानी, तमाम प्रधानमंत्रियों की जुबानी, ये संभवतः पहली बार है जब इस तरह का प्रयोग किया गया है कि तमाम प्रधानमंत्रियों की जुबानी 75 भाषणों के जरिए आप तक भारत की गौरव गाथा, स्वतंत्र भारत की गौरव गाथा आप तक पहुंचाने की कोशिश की। अच्छा, जो ड्राइविंग सीट पर थे मेरे सामने हैं anupam kher है मेरे साथ, जो अभी अभी जिनका शो अभी आपने देखा, मेरे साथ इस वक्त लाइव है। बहुत बहुत स्वागत है sir anupam kher ji.
Nice nice, always nice to talk to you.
Thank you sir. एक सवाल से शुरू करा था आपने शो, मैंने पूरा शो देखा अभी।
जी जी,
आपने पूछा कि आजादी का आपके लिए मतलब क्या है, आपने दर्शकों से पूछा था, तो आप अपने लिए बता दीजिए पहले, स्वतंत्रता दिवस का anupam kher के लिए क्या मतलब है, आजादी का मतलब, मायने आपके लिए सर।
हाँ जी। एक स्वतंत्र देश में सांस लेना अपने आप में बहुत बड़ी बात है। मैं हमेशा कहता हूँ कि जैसा कि मैंने शो में भी कहा कि मैं देश से आठ साल छोटा हूँ और देश आज़ाद हुआ था पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को, मैं पैदा हुआ था सात मार्च उन्नीस सौ पचपन को, तो और शिमला में। तो मैंने और देश ने साथ में अपनी जवानी देखी और अभी भी जवानी देख रहे हैं और बचपना साथ में गुजारा है।
जवानी, बचपन।
तो आप उसको देश को भाई कह लो, बहन कह लो, मेरे बड़े भाई की तरह या मेरी बड़ी बहन की तरह, जो भी आप कहना चाहते हैं, मातृभूमि कहना चाहते हैं तो बहन है और देश है तो बड़ा भाई है। तो हम साथ में गए हैं। और मेरे पिता, मेरे दादा, मेरे नाना ना, नानी वगैरह वो गुलामी में रहते थे और उन्होंने कहानियाँ सुनाते थे। तो वो हमेशा बोलते थे कि तुम तो स्वतंत्र भारत में पैदा हुए हो, कुछ भी कह सकते हो, कुछ भी बोल सकते हो, डेमोक्रेसी में जिसमें पैदा हुए हो। तो आप और मैं बैठ के इस समय बात कर रहे हैं, किसी बात का कोई डर नहीं है। और ये india की जो डेमोक्रेसी है, जो मैं मैं पूरे विश्व में घुमा हूँ, जो कहते हैं कि हम डेमोक्रेटिक हैं, मगर जो यहाँ पर आज़ादी है हर वर्ग के इंसान के, हर धर्म के इंसान को, वो कहीं नहीं देखी है मैंने।
अच्छा, आप ड्राइविंग सीट पे थे, ये गौरव गाथा आप लेकर चले हमको सफर पर, 75 भाषण, 14 प्रधानमंत्री, सारे भाषणों का आपने उनको देखा होगा, सुना होगा, आपने हम, हमारे सामने रखा।
जी,
कोई एक फैक्ट, कोई एक भाषण, जैसे 75 भाषण है, कोई एक बात, कोई एक फैक्ट जो आपको लगा कि ये आपको नहीं पता थी, ये पहली बार, मुझे कुछ बातें पहली बार पता, कैसे, जैसे?
मुझे बहुत सारी चीज़ें पता नहीं थी। देखिए, नहीं देखिए, जब ये आ, हम जब हम स्कूल में थे तो स्कूल वाले बोलते थे कि पंद्रह अगस्त को भाषण आने वाला है, तो बहुत सालों तक तो 1964 तक तो प्राइम मिनिस्टर नेहरू का ही भाषण सुनते थे। और एक प्रथा थी सत्रह साल, और एक प्रथा थी और एक स्कूल में बिठाया जाता था सबको।
सत्रह साल। हम्म।
मैं तो बड़ा हिंदी मीडियम टाइप स्कूल में गया था और हमारी तो प्रेयर भी थी कि सारे जहाँ से अच्छा हिंदुस्तान हमारा। तो तो I think जब मैं दोबारा रिविजिट किया इस शो करने के लिए तो कुछ चीज़ें मुझे लगी कि ये जो पहली बार पता थी, जैसे प्रधानमंत्री नेहरू ने डांटा था जनता को कि आप लोग सुस्त हैं, आप लोग लेज़ी हैं,
हम्म हम्म ये नहीं पता थी पहली बार। मेरे को भी कई चीजें। हाँ, चीन वाले ज्यादा मेहनती हैं, भारतीय कम मेहनती हैं।
तो हाँ, और हाँ, और व्यापारियों के लिए भी बोला था। It's not the question, the point
आपको अंदाजा है ना शो के बड़े दुश्मन बनने वाले हैं आप।
sir, जो दुश्मन है वो तो दुश्मन ही रहने वाले हैं, पर ये शो जो है पूरा, इस पर पूरा रिसर्च जो है, कोई मनगढ़ंत बात नहीं है, कोई इसमें हमने अपने अपने मन से, हाँ, इसलिए जो शो में बोला है वो हिस्ट्री में हुआ है, वो स्पीचेस में बोला गया है और कोई उसकी इंटरप्रिटेशन नहीं की है।
हाँ, वो सुना है बाकायदा, उन्होंने कहा है। हम्म।
इस पर बहुत महीनों तक काम किया गया है।
तो जब पहली बार सुना कि ये कहा किसी प्रधानमंत्री ने, तो फिर यकीन नहीं होगा, फिर सुना होगा खुद।
हाँ, क्योंकि हम we take it take it for granted. पंद्रह अगस्त को जैसा कि शो में मैंने कहा कि लोग इसको छुट्टी समझते हैं या लॉन्ग वीकेंड समझते हैं, अगर क्या इसके बाद भी छुट्टी है कुछ तो चलो और long weekend.
हम्म हम्म
What the prime minister speak we don't really hear. अब शायद हम सुनते हैं Because इसकी एक परंपरा बनाई गई जा रही है, मगर जैसे प्रोटोकॉल के हिसाब से डॉक्टर मनमोहन सिंह ने आ, सोनिया जी का नाम लिया था, was not holding any post in the government.
बदलिए। ये आप ये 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 बत
ये मुझे पता नहीं था, मैंने ध्यान नहीं दिया था इस पर।
ये हुआ नहीं आज तक, ये फर्स्ट टाइम था किसी prime minister।
कि absolutely absolutely first time. So again it's an observation
अच्छा, दो चीजें। एक आपने बताया कि किसी प्रधानमंत्री ने अपनी पार्टी के अध्यक्ष का नाम लाल किले की प्राचीर से on fifteen of August पहली बार लिया,
on fifteenth August, हाँ, स्वतंत्रता दिवस पर जो कि नेशन को होता है उसमें पहली बार लिया था, बिल्कुल पहली बार लिया था।
ये पहली बार। दूसरा, नेहरू की स्पीच,
में वो उन्होंने कहा था, और दूसरा ये भी कहा था कि आप लोग लेज़ी हैं और महंगाई कम मेहनती हैं, और जो बिजनेसमैन को हमेशा सोशलिस्ट पॉइंट ऑफ व्यू से बिजनेसमैन जो थे वो थे।
कम मेहनती, हम्म हम्म
फिर उन्होंने जो बोला था कि होल्ड कर लो, ये जो होल्ड करके रखते हैं राशन को, जी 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 जी, तो
खाद्यान्न संकट पे शायद, हम्म हम्म खपत कम करो शायद।
I think it's more important to make people aware of it.
Yes exactly.
अब इसमें ये इंटरप्रिटेशन, जैसे आपने दुश्मनों की बात की, उसमें दुश्मन वो होंगे जिनको ये सच सुनने में परेशानी होगी।
मगर तो सच तो सच है।
नहीं, जैसे आज आज के दौर में महंगाई की चर्चा होती है, तो अब Lal Qiley se Goonj के जरिए आपके उस शो को निकाल के वो क्लिप बताया जाएगा कि जब नेहरू जी ने कहा था खाद्यान्न संकट पर कि खपत कम करो, तो वो चीजें अब निकल कर आएंगी शायद कि भारतीय कम मेहनती है।
जी। हाँ, वो तो हम, हाँ जी जी बिल्कुल नहीं, सब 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 निकल के आएगा। और कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जो प्रोडक्शन हाउस ने या डायरेक्टर्स ने या रिसर्चर्स ने ऐसा बनाया कि चलो बनाते हैं because हम आज की रिजीम के लिए शो बना रहे हैं या उनके दौरान ये शो बना रहे हैं तो पुराने लोगों को क्रिटिसाइज़ करो।
हम्म
शो में तारीफ़ भी की है, राजीव गांधी जी की तारीफ़ की है, इंदिरा गांधी जी की तारीफ़ की, the way she dealt with 1971 war, but उसके बाद आपातकाल, हाँ, और आपातकाल तो उन्होंने लगाया था ना, इमरजेंसी तो लगाई थी, अब उसके बारे में कैसे जिक्र नहीं करेंगे?
हम्म बिल्कुल, हाँ, लौह छवि का जिक्र आपने किया। हम्म
जो दो साल तक और लगभग लगी थी वो तो था। बट uh, मैं सोचता हूँ कि आजकल की जनरेशन को ये शो एजुकेट करेगा, बायस नहीं करेगा।
जी, हम्म।
और अगर बायस करता है तो then that's the way it has happened from Lal Qila.
अच्छा, इन पचहत्तर सालों की जो पूरी कहानी आपने सुनाई, जो गौरव गाथा के सफर पर आप लेकर गए, कोई ऐसी चीज जैसे कहते हैं कि अभी काले कपड़ों का बड़ा जिक्र है, प्रधानमंत्री ने काला जादू से तुलना कर दी थी, तो कोई काला अध्याय, एक काला अध्याय पचहत्तर साल,
मुझे लगता है इमरजेंसी इमरजेंसी से बड़ा कोई काला अध्याय नहीं था। जब लोगों की आवाज़ बंद कर दी गई थी, जब ऑपोजिशन के लीडर्स को अंदर कर दिया गया था, जब पत्रकारों को बंद कर दिया गया था, दो दिन I think अखबार नहीं आया था।
हम्म,
I think उससे एक स्वतंत्र भारत में, एक डेमोक्रेटिक कंट्री में उससे बड़ा काला धब्बा कोई नहीं हो सकता।
कोई टर्निंग पॉइंट पचहत्तर सालों का जो आपने देखा? वैसे तो पिछले आठ साल जो है बड़ी हैपनिंग रहे, कोई टर्निंग पॉइंट, टर्निंग पॉइंट
देखिए, हम हर घर तिरंगा की बात कर रहे हैं। मैं आज पंद्रह अगस्त थी कल, उससे पहले तीन दिन से चार दिन से पहले इतना गर्व महसूस करता था मैं, या करता हूँ अभी भी, जब मैं अपने घर से स्टूडियो तक या अपने किसी शूटिंग पे जाता हूँ, हर घर पर झंडा, ये ये तो बोल के किया गया ना।
हम्म,
और ऐसा तो नहीं है कि कोई डंक, कोई आपको डरा के कर रहा है, हर इंसान, एंड it पूरा ऐसा लगता है कि जैसे पूरा राष्ट्र जो है वो तिरंगे के गहने से बन बढ़ा हुआ है।
एक सूत्र में बंधा है कम से कम,
तो I think that's very good. सफाई अभियान जो है, स्वच्छता अभियान, बहुत बड़ा चेंज है।
स्वच्छाग्रह, सत्याग्रह से स्वच्छाग्रह तक।
स्वच्छाग्रह, स्वच्छाग्रह बहुत बड़ा चेंज आया।
हम्म
शौचालय विमेंस के लिए, ये छोटी छोटी चीज़ों पे हमने ध्यान नहीं दिया है, मगर ये रेवोल्यूशनरी चेंजेस आए।
हम्म
तो हमको प्रॉब्लम ये हो गई थी पहले अंग्रेज़ों से और उसके बाद एक परिवार से। हमें परेशानी इस बात की है कि ये जो नए लोग आ गए हैं, ये देश में जो अच्छा भी काम कर रहे हैं, कैसे इनको डिस्क्रेडिट करें।
As a person also, जब से मैंने इसके बारे में बात करना शुरू किया था, जब इंटॉलरेंस की स्पीच वगैरह शुरू हुई थी, देश में इंटॉलरेंस हो रहा है, और जब इसके खिलाफ मैंने वो एक मार्च निकाला था राष्ट्रपति भवन के लिए, उसके बाद I I am also not the most popular person in the world. उससे पहले मुझे लगता था कि मेरे से ज़्यादा पॉपुलर कोई नहीं है, हर फिल्म में, हर उसमें, हर जगह। फिर धीरे धीरे मेरा इनवाइटिंग लिस्ट से मेरा नाम करता चला गया। मगर मुझे तो अपने ऊपर गर्व है। आपको at the end of it अपने साथ जीना होता है, और ऐसा दुनिया का कोई इंसान नहीं है, कोई इंसान है जो सबके साथ पॉपुलर रहा।
हम्म। क्या आरोप लगते हैं कि कुछ प्रधानमंत्रियों की विरासत को इतिहास के पन्नों में गुम कर दिया गया, कुछ प्रधानमंत्रियों का वही जिक्र बार बार होता है, इसलिए प्रधानमंत्री संग्रहालय था जो सिर्फ नेहरू तक सीमित था, परिवार तक सीमित था।
जी।
उसके बाद नेहरू संग्रहालय, अभी Lal Qiley se Goonj जिसमें शास्त्री जी का भी जिक्र है, पीवी नरसिम्हा राव, जय जवान जय किसान, सारे प्रधानमंत्रियों का जिक्र है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
आपको जब ये शो आपने किया, जब आपने इस चीज का अध्ययन किया, आपको लगा कि हाँ वाकई कुछ प्रधानमंत्रियों के योगदान को कम किया गया इंटेंशनली।
किया था, बिल्कुल जैसे मुझे जैसे मुझे दुख हुआ जब नरसिम्हा राव जी को स्टेट delhi में फ्यूनरल नहीं किया गया था, पार्टी ऑफिस में नहीं घुसने दिया था।
हाँ, पार्टी ऑफिस में नहीं घुसने दिया,
क्यों भाई? एंड uh, क्योंकि हमारे का, काल में रहे हैं तो हमने तो उनके काम भी उनका देखा है। क्यों नहीं ऐसा हुआ? क्यों ऐसा uh, महसूस कराया गया कि इनके साथ ठीक नहीं हुआ? ये मेरी पर्सनल सोच है और और ये सबको ऐसा महसूस होना चाहिए, क्योंकि वो तो नरसिम्हा राव जी के साथ जिस तरह से आ, किया गया, that was, उसको कुछ भी कह लीजिए आप, that was not fair.
Shastri ji को लेकर भी आपने जिक्र किया कि ताशकंद में क्या हुआ आज तक नहीं।
आज तक नहीं पता है। कोशिश क्या उनके साथ हुआ, किन के, फिर हम एयरपोर्ट्स को लेके देख लीजिए ना, कितने लोगों के कितने लोगों के नाम नए दूसरे प्राइम मिनिस्टर्स के नाम पर है।
हम्म।
इसी डेमोक्रेसी का मतलब है कि सवाल पूछना। तो अब हमसे भी बहुत सारे लोग सवाल पूछते हैं, इस शो के बाद और भी बहुत सारे लोग सवाल पूछेंगे, मगर जो हुआ वो पेश किया गया और वो पेश किया है, और उसमें आप डिसाइड करिए। उसमें कुछ लोग
रीजन क्या लगता है सर आपको, क्यों नहीं वो ड्यू जो रिस्पेक्ट मिलनी चाहिए थी, जो सम, मैं बार बार वो शब्द बोल रहा हूं कि सम्मान में ना असमानता थी, सारे प्रधानमंत्रियों को उस तरह का सम्मान नहीं मिला जिसके वो हकदार थे, जो ड्यू था। दो बार शास्त्री जी ने सब
because सिर्फ सिर्फ एक ही परिवार को खुश करने का आ, मकसद था, एक ही परिवार को, which is, और उसमें जब तक काबिलियत थी, देखिए आप with all due respect Pandit Nehru को ले लीजिए, इंदिरा जी को ले लीजिए, पर उसके बाद फिर वो आ, राजीव गांधी जब प्रधानमंत्री बने, he was just a pilot.
हम्म हम्म।
आ, कहते हैं कि जो चला गया उसके बारे में नहीं बोलना चाहिए, एंड मैं I respect that, but the point is we are discussing a show, we are discussing a point of view, और आप जिसमें समान, समानता की असमानता की बात कर रहे हैं उसमें बात कर रहे हैं, तो बाकी लोग भी प्रधानमंत्री थे, आ, वो बहुत इंपॉर्टेंट है।
हम्म।
As on top of that, on the other side Narendra Modi ji जो प्रधानमंत्री, जब उन्होंने स्पीचेस देना शुरू किया, उन्होंने सब प्राइम मिनिस्टर्स को आ, का कंट्रीब्यूशन के बारे में बोला था, ही सबका योगदान रहा है, उन्होंने हर बार उनको बोला है।
हाँ, ये पॉइंट बड़ा। हम्म। सारे पूर्व प्रधानमंत्रियों का योगदान।
और you can't take away, apart from the fact that I am an admirer of Prime Minister Modi for the for the only fact, one of the facts is वो देश के बारे में बात करते हैं। मैंने हमेशा कहा है कि कोई भी इंसान जो देश के बारे में बात करता है, चाहे वो क्रिकेटर है, चाहे वो स्पोर्ट्स पर्सन है, चाहे वो पॉलिटिशियन है, मेरा वो फेवरेट है।
अटल जी का भी जिक्र है कि उन्होंने पोखरण का क्रेडिट जो है इंदिरा गा-, हाँ।
आ, इन, इन, इंदिरा जी को दिया था, तो दिस द फेयरनेस तो यही होती ना कि अटल बिहारी वाजपेयी जी ने पोखरण का क्रेडिट लाल किले से इंदिरा जी को दिया।
हम्म। नहीं, लेकिन आरोप ये लगते हैं कि अभी की सरकार, मैं पॉलिटिकल कमेंट आप नहीं करेंगे, लेकिन आरोप ये लगते हैं क्योंकि आप नहीं, लेकिन प्रधानमंत्री संग्रहालय पर ही बोल रहा हूं क्योंकि आप वहां होकर आए तो अपना अनुभव बता सकते हैं।
ये बोल बोल के आप मेरे से कमेंट करवा रहे जी जी जी
आरोप लगते हैं कि नेहरू की विरासत को कम कर, कम किया गया है प्रधानमंत्री संग्रहालय के जरिए।
जी जी जी। तो बाकी लोग भी तो प्रधानमंत्री थे देश के, मे बी सत्रह साल तक नहीं राज किया उन्होंने, मे बी दो साल तक रहे, मगर मुझे लगता है कि लाल बहादुर शास्त्री जी का contribution at the time of war, और जो उनका नारा है जय जवान जय किसान, फिनोमिनल था।
हम्म।
उनकी खुद की सादगी फिनोमिनल थी, उनका खुद का जो कंट्रीब्यूशन था फिनोमिनल था। मुझे तो याद है जब 1971 का वॉर हुआ था, या 1965 का जब वॉर हुआ था, 65 का जब वॉर हुआ था, तो मैं उस समय सिर्फ 10 साल का था, मगर मुझे याद है कि उन्होंने जो नारा दिया था, हम सब बहुत उसमें प्रोत्साहित हुए थे।
65 शास्त्री जी। हम्म।
तो 100% सबका होना चाहिए था। कभी-कभी आ, मुझे लगता है कि मनमोहन सिंह देसाई, मनमोहन सिंह जी का जो शो है, परफॉर्मेंस है, सबसे डिफिकल्ट है, बिकॉज उनकी typicality without making it into a caricature is very very difficult.
हम्म। बिल्कुल, वो वॉक, वो बोलने का तरीका, वो वॉक, वो सारी चीजें।
और उस पूरा आठ महीने मैंने उस पर काम किया था। कश्मीर फाइल्स को पूरी को अभी भी कोशिश करते हैं कि किसी तरह से डिस्क्रेडिट कर दें।
नहीं, अब तो इसके बाद कहेंगे नरसिम्हा राव जी का भाषण सुन लीजिए।
हाँ, उसमें अच्छा अच्छा उन्होंने
मतलब लाल किले की प्राचीर से अगर कोई, कोई प्रधानमंत्री बात कर रहे हैं कि कश्मीर में जो हुआ, यानी कि हुआ, यानी कि हुआ, जो अब तक कह रहे थे हुआ ही नहीं, वो कांग्रेस के ही प्रधानमंत्री नरसिम्हा राव, वो अपने प्रधानमंत्री को सुन ले।
हम्म दैट्स राइट, हाँ बिल्कुल, तो उनकी पूरी कोशिश है। अब ऐसे थोड़ा हो सकता है, हिस्ट्री को बदला थोड़ा, उसको बताने में थोड़ा वक्त लग गया, उनतीस साल लग गए उस कहानी को बताने में।
क्यों वो फिल्म दुनिया के हर कॉर्नर में चली है, क्यों उसने दिलों को जीता है, क्यों उसने तकलीफ पहुंचाई है, क्यों कभी-कभी आंसू जो हैं, जो निकलते हैं आंसू, वो जोड़ते हैं लोगों को, कभी-कभी गिल्ट जोड़ती है लोगों को। गिल्टी महसूस हुआ कि हमें पता ही नहीं था कि कश्मीर के में कश्मीरी पंडितों के साथ क्या हो रहा था, उसको दबाने की पूरी कोशिश की गई थी।
ये भी हुआ था। हम्म।
सो it's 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 unfortunate, और ये बोलना ज़रूरी है और ये करना ज़रूरी है कि कश्मीर में जो कश्मीरी हिंदुओं के साथ हुआ वो वॉज अ जेनोसाइड, और ये सच है।
तो ये जो कश्मीर फाइल्स के जरिए सामने आया, कुछ ऐसी चीजें जो इंटेंशनली नहीं बताई गई थी, जो छुपा के रखी गई थी, जिसे एजेंडा पंचर होता है, वो सारी चीजें क्या Lal Qiley se Goonj के जरिए भी वही चीजें वही चीजें हैं जो अब तक नहीं बताई गई थी?
हम्म। आप सॉरी मैं आपको
जैसे आपने बताया नेहरू जी ने क्या कहा, जैसे आपने बताया कि किसी प्रधानमंत्री ने पहली बार लाल किले की प्राचीर से अपनी पार्टी अध्यक्ष का किसी ने नाम लिया हो, तो ऐसी चीजें हैं जो शायद पहली बार सामने आएंगी।
बिल्कुल सामने आएंगे। आप कश्मीर में आज की डेट में देखिए लाल चौक पर जो झंडे फहराए जा रहे हैं, टू जी एब्सोल्युटली जी, क्या किस तरह से, तो क्यों नहीं ये सेम पॉलिटिकल एबिलिटी या पॉलिटिकल will जिसे कहते हैं, क्यों नहीं था?
हाँ बिल्कुल, मैं गया हूं, मैंने तो पहला शो किया था लाल चौक से, आप ही थे मेरे साथ। हम्म
क्यों आ, मोदी जी की पुरानी तस्वीर क्यों आप, आप निकल के आ रही है जो उन्होंने झंडा लगाने गए थे भाग के छुप के आज से पता नहीं कितने साल पहले? क्यों ऐसा हो रहा है कि आज के राजकाल में 370 जो है वो हट गया, 35A जो है वो हट गया, तलाक ट्रिपल तलाक हट गया, क्यों मंदिर राम मंदिर का निर्माण हो रहा है?
मंदिर राम,
ये क्यों पॉलिटिकल, ये political sorry demonetise, ये चलिए उसके बारे में लोगों को लगता है, पर डिमोनेटाइजेशन ऑल्सो, क्यों ये पॉलिटिकल विल पहले नहीं थी?
demonetisation, demonetisation, black मनी,
क्यों मैं आज कुछ दिन पहले नितिन गडकरी जी का भाषण सुन रहा था, क्यों ऐसी ऐसी अमेजिंग टनल्स बन रही हैं और अमेजिंग रास्ते बन रहे हैं, क्यों?
हाँ
Because the prime minister is inspiring and aspirational. प्रधानमंत्री मोदी जो हैं वो sports पर्सन की, हमने कैसे 22 गोल्ड मेडल जीते हैं, टोटल 51 शायद गोल्ड मेडल टोटल मेडल जीते हैं।
हम्म हम्म बिल्कुल।
क्यों ये sports को अभी आ, हर इंसान के साथ वो आ, जुड़ जाते हैं, चाहे वो sports पर्सन हो चाहे वो दूसरे किस्म के लोग हों। So when the leader of the country is aspirational,
hmm
it changes the demography of the country.
अच्छा, अभी अभी क्योंकि हाल फिलहाल एक डिबेट, एक एक उस पर भी मैं कमेंट चाहूंगा आपका। प्रधानमंत्री ने भी उसका जिक्र किया, क्योंकि देश की बात हो रही है, राष्ट्रवाद की बात हो रही है, तिरंगे की बात हो रही है। प्रधानमंत्री ने जिक्र किया ये जो मुफ्त की रेवड़ी वाला जो कल्चर है, आपकी क्या राय है इस पर? मतलब उन्होंने कहा कि शॉर्टकट से शॉर्ट सर्किट हो जाता है देशों का, ये लोकतंत्र के लिए सही है नहीं है? anupam kher की राय नहीं है।
बिल्कुल सही नहीं है। कैसे सही हो सकता है? बिल्कुल सही नहीं है। आप काबिलियत के हिसाब से आप आप बेसिकली देश के बारे में नहीं सोच रहे हैं, आप अपने बारे में सोच रहे हैं, शॉर्ट टर्म गेन के बारे में सोच रहे हैं।
हम्म
आप आ, सोच रहे हैं कि किस तरह से बस मैं पॉपुलर हो जाऊं, फिर वो मैं तो उसमें भी नहीं जा रहा कि वो फाइनली ऐसा हो रहा है कि नहीं हो रहा, वो दिया जाता है कि नहीं दिया जाता, but how can you run a place और बिकम पॉपुलर बाय मेकिंग, मैं ये तो एक हिसाब से रिश्वत वाली बात है ना।
हम्म चुनावी घूस,
रिश्वत क्या होती है कि भाई आप मेरे ज़रा मेरा दो तीन शोज़ करवा दीजिए अमन जी, <laughs> मैं ये थोड़ा सा मैं आपको मैं, हाँ मैं एग्जैक्टली बिल्कुल मैं इसके फेवर में नहीं हूँ, बिल्कुल भी नहीं।
तुम मुझे वोट दो मैं तुम्हें एसी दूंगा, तुम मुझे वोट दो मैं तुम्हें साइकिल दूंगा। नहीं हूं।
कैसे हो सकता है कि मैं आप कुछ करें ना करें, मैं हम आपको पैसा दे देंगे। अगर आपको विमेन एम्पावरमेंट दिखानी है तो क्रिएट जॉब्स फॉर देम और क्रिएट सिचुएशंस फॉर देम।
हम्म
अगर आपको हज़ार रुपया या आठ सौ रुपया, दो सौ, दो हज़ार रुपया देना है तो आप कुछ ऐसा करिए so that they feel inspired to earn that much money.
ठीक। एक एक आखिरी सवाल बस जाते जाते, भारत का आगे का भविष्य आप क्या देख रहे हैं प्रधानमंत्री narendra modi के नेतृत्व में?
उज्जवल, बहुत उज्जवल, बहुत उज्जवल। अगले 25 साल जैसे
फाइव ट्रिलियन इकोनॉमी और वो सारी चीजें।
देखिए, मैं I am not an economic economically advance person, मुझे मैंने तो अपनी भी कंपनी को पिछले 25 साल पहले डुबो दिया था ये सोच के, तो मुझे पता नहीं है। मगर एज I सी 25 साल बाद जबकि हम हंड्रेड ईयर मनाएंगे आज़ादी का, India will be at the top of the world.
हम्म
और ये मैं आ, बिना आंखें मैं आंखें खोल के बात कर रहा हूँ, because हमारा यूथ जो है ना वो जागा हुआ है। They may come across to you कि यार ये पूरे झुक के नहीं करते या आदर सुबह सुबह शुभ प्रातःकाल नहीं बोलते हैं, बट उनके अंदर जो एक जज्बा पैदा हुआ है पिछले कुछ सालों में, वो जज्बा बहुत दूर तक ले जाएगा हमारे।
हम्म
हम तो अभी शुरुआत हुई है, पचहत्तर साल क्या होते हैं एक देश के लिए, और पचहत्तर साल में हम कहाँ से कहाँ पहुँचे हैं, कहाँ से कहाँ पहुँचे।
पहुंचे।
मैं तो अपनी मदर का ही अगर ग्राफ देख लूँ कि उनके वो बातचीत, वो शी इज़ वो करेक्ट मापदंड हैं देश को, देश का अवलोकन करने के लिए। वो जो बोलती कहते हैं अरे क्या कमाल का देश हो गया, हम तो कहाँ से शुरू हुए थे, कश्मीर से शुरू हुए थे, जब 1942 में कबालियों ने हमारे को लूटा था, फिर हम वहाँ से भागे थे और यहाँ बात बात करते हैं। That's a fact.
लेकिन दो सवाल हैं इसमें,
As long as we don't take our freedom for granted.
दो सवाल हैं।
जी
देश अमृत महोत्सव बना रहा है,
हम्म
दुख के साथ कश्मीर में वो अमृतकाल नहीं आ पा रहा है। अभी भी, अभी कुछ दिन पहले ही एक गैर कश्मीरी जो लेबरर उन, उनकी हत्या की गई है। लगातार टारगेट किलिंग्स हो रही हैं,
अमन जी, ये डिस्कशन पे जाएंगे तो बहुत सारी चीज़ें खुलेंगी।
ये टारगेट किलिंग्स हो रही हैं क्योंकि अमृतकाल कश्मीर का अमृत
टारगेट किलिंग, टारगेट किलिंग आज की डेट में तो राजस्थान में भी हो रही है।
बाहर बाकी जगह भी हो रही हैं। तो टारगेट किलिंग के हिसाब से आप देश को ये डिसाइड नहीं कर सकते ये आगे जा, वो अलग दो टॉपिक है,
हम्म।
इसका देश के बढ़ोतरी से कुछ लेना देना नहीं है, वो तो चलता रहेगा, वो पूरे वर्ल्ड में हो रहा है, कहाँ नहीं हो रहा है वो। अब बताइए आप, जिस न्यूयॉर्क जैसी जगह, ऐसा नहीं कि कोई पिछड़ा हुआ पिछड़ी हुई कंट्री थी जहाँ पर कोई कोई सिक्योरिटी नहीं थी, कोई या फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन नहीं था, ये वगैरह नहीं था।
अभी सलमान रुश्दी पर अटैक हुआ है न्यूयॉर्क में, हम्म।
मगर जहाँ तक आपका पहला सवाल है कि देश जो है हमारा, वो आप कुछ भी कर ले, मेरे दादाजी कहते थे बहती हुई बहते हुए दरिया को कोई नहीं रोक सकता, और इसकी तो रफ्तार ही बड़ी कमाल की है।
जी। एक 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 और आखिरी सवाल, ये क्रिटिसिज्म रहता है कि भाई बड़ा ना डिवाइड वाला माहौल है, नफरत वाला माहौल हो गया है। आपने उदयपुर का जिक्र किया, राजस्थान का जिक्र किया, वो जो चीज़ें हुई वहाँ पर स्टेटमेंट के बाद वो सारी चीज़ें, लेकिन देश में देश का भविष्य उज्जवल है, लेकिन नफरत वाला माहौल है, ये क्रिटिसिज्म रहता है, बहुत डिवाइड वाला माहौल है जो इंडिया की सेकुलर फैब्रिक को डेंट कर रहा है।
आई फील that जिस तरह से सोशल मीडिया में जैसे जैसे हर इंसान को पावर मिलेगी, उसके कुछ फ़ायदे भी हैं और कुछ नुकसान भी हैं।
हम्म।
हर इंसान के पास अपना एक सोशल मीडिया का हैंडल है, वो बात करेगा। नोटिस होने के लिए कभी कभी वो जो महसूस नहीं भी करता वो भी बोलेगा। और पर ऐसा नहीं है, बहुत सालों से डिवाइड का तो 1947 में था, 1947 से बड़ा डिवीज़न वर्ल्ड में और हिंदुस्तान में कभी नहीं हो सकता।
हम्म।
जब देश विभाजन हुआ था चौदह अगस्त को, वो उससे बड़ा विभाजन क्या हो सकता है?
विभाजन विभीषिका दिवस 14 अगस्त,
We have we have braved all storms, we will brave this storm also.
इसको भी
हाँ, अमृत मंथन होता है ना, अमृत मंथन में विष भी निकलता है और अमृत भी निकलता है।
विश्व भी, हम्म।
तो अमृत महोत्सव है, मनाया जाएगा। मैं बड़ा ऑप्टिमिस्टिक आशावादी आदमी हूँ और मैं अपने आशावादिता से ही यहाँ तक पहुँचा हूँ, वरना एक फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के क्लर्क का बेटा आज इतना बड़ा शो करके हटा है और अपनी राय देता है, आई थिंक इससे बड़ी आज़ादी और क्या हो सकती है।
और भारत का भविष्य उज्जवल है, चुनौतियां आती रहेंगी और भारत उसी तरह से।
और उज्जवल है बिल्कुल, बस
कोई जाते जाते कोई मैसेज कैमरे में देखकर लोगों के लिए, तमाम भारतीयों के लिए?
बस बस भारत माता की जय, जय हिंद। और क्या, झंडा ऊंचा रहे हमारा।
जय हिंद। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद anupam kher. भारत माता की जय, वंदे मातरम, जय हिंद। Desh Nahin Jhukne Denge देख रहे थे आप, थोड़ा सा ब्रेक ले रहे हैं। और इस वक्त अब मेरे साथ तीन ऐसे खास मेहमान हैं जो संभवतः आप कह सकते हैं भारतीय राजनीति के ऐसे धुरंधर हैं जिनसे बेहतर भारत की आजादी की कहानी, स्वतंत्र भारत की कहानी कोई और नहीं सुना सकता। मेरे साथ सुधांशु त्रिवेदी, राज्यसभा सांसद है, भारतीय जनता पार्टी से हैं, वो मेरे साथ हैं। मेरे साथ केसी त्यागी आज खुद मेरे साथ हमारे साथ जुड़ चुके हैं इस खास विशेष प्रसारण में।
सीनियर लीडर हैं जेडीयू के, पूर्व राज्यसभा सांसद हैं। सर आपका बहुत बहुत स्वागत। केसी त्यागी जी, सुधांशु त्रिवेदी जी, आपका बहुत बहुत स्वागत इस विशेष ब्रॉडकास्ट में। और मेरे साथ प्रमोद तिवारी हैं, राज्यसभा सांसद हैं, कांग्रेस पार्टी का पक्ष रखेंगे, देश का पक्ष रखेंगे आज। प्रमोद जी आपका भी बहुत बहुत स्वागत। आप तीनों का विशेष तौर पर इस कार्यक्रम में हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत स्वागत। लेकिन सबसे पहले मैं शुरुआत सुधांशु जी आपसे कर रहा हूं। ये जो कोशिश नेटवर्क 18 की तरफ से की गई, Lal Qiley se Goonj, जिसमें हमने स्वतंत्र भारत की कहानी अलग अलग प्रधानमंत्रियों की जुबानी हमने सुनाई, मैं आपसे शुरू करूंगा। आप तीनों का पक्ष पहले जाना चाहूंगा कि ये जो आजाद भारत की कहानी है, भारत के अमृत महोत्सव जो देश मना रहा है 75 साल, आजाद भारत की कहानी सुधांशु त्रिवेदी, सुधांशु त्रिवेदी आपकी जुबानी, नेहरू से मोदी तक, नेहरू से मोदी तक, सुधांशु त्रिवेदी।
देखिए, हमारे मन में तो बिल्कुल स्पष्ट है कि स्वतंत्रता के लिए सभी लोगों ने जिस जिस प्रकार का योगदान दिया उसका सम्मान होना चाहिए। याद करिए, हमारी सरकार में ही मोदी जी ने भारत के सभी पूर्व प्रधानमंत्रियों का एक स्मारक तीन मूर्ति के ऊपर बनवाया है। यानी सभी प्रधानमंत्रियों ने जो जो योगदान दिया देश के लिए उसको ईमानदारी से याद किया जाए। हमारी सरकार जिस दिन बनी थी 2014 में, याद करिए, प्रथम प्रधानमंत्री Pandit Nehru जी का, ये थोड़ा इको हो रहा है, इसको ठीक करवा दीजिएगा।
जी,
Pandit Nehru जी के 125वां वर्ष था। सरकार ने पूरे सम्मान के साथ, पूरे पूरी उत्साह के साथ उसका आयोजन करवाया। तत्कालीन गृह मंत्री राजनाथ सिंह जी उस समिति के अध्यक्ष भी थे। इवन आप याद करिए, सरदार पटेल जी से हमारे कितने भी राजनीतिक मतभेद रहे हों, पर सरदार पटेल जी की स्टैचू ऑफ यूनिटी तो प्रधानमंत्री मोदी जी ने मुख्यमंत्री रहते हुए बनवाई थी। और उसके बाद चाहे एससी जमीर जी को देना हो, चाहे प्रकाश सिंह बादल जी को देना हो, चाहे तरुण गोगोई जी को देना हो, पद्म पुरस्कार देने में भी किसी प्रकार का कोई भेदभाव नहीं। तो हम ईमानदारी से यह मानते हैं कि स्वतंत्रता के संग्राम में सभी विचारधाराओं का, तमाम संगठनों का, तमाम नेताओं का जो योगदान है स्वतंत्रता के अमृत महोत्सव में हमें ईमानदारी से स्वीकार करना चाहिए और एकाधिकार और एकमेव वर्चस्व की मनोवृत्ति का त्याग करना चाहिए।
क्या एकाधिकार था? मैं आप ही से सवाल ले रहा हूं, फिर मैं आगे बढ़ूंगा, क्योंकि आपने जिस चीज का जिक्र किया प्रधानमंत्री संग्रहालय, मतलब तमाम प्रधानमंत्रियों का वहां पर जिक्र जो अब तक नेहरू संग्रहालय, तीन मूर्ति भवन, क्या सम्मान में असमानता थी?
हाँ जी देखिए,
क्या सभी प्रधानमंत्रियों की विरासत को कम कर किया गया?
हाँ मैं बता रहा हूं, एकाधिकार की बात मैं बताता
कुछ प्रधानमंत्रियों की, आप उस तरफ इशारा कर रहे हैं क्या?
हूं। आ, नहीं, मेरा यह कहना, देखिए एकाधिकार बताएं क्या था। जैसे भारत स्वतंत्र हुआ 15 अगस्त 1947 को, स्वतंत्र भारत के प्रधानमंत्री के रूप में नेहरू जी ने शपथ ली। वैसे सितंबर 1946 में उन्होंने अंतरिम सरकार का नेतृत्व करते हुए कैबिनेट मिशन प्लान के तहत शपथ ली थी। यदि हम वह इतिहास में पढ़ते हैं तो 1943 में आजाद हिंद फौज की निर्वाचित सरकार बनी, सुभाष चंद्र बोस जी जिसके प्रमुख थे। ये कभी जनरल नॉलेज में नहीं पढ़ाया जाता।
यानी एक सामान्य स्कूली बच्चे से पूछिए तो हमारी सरकार आने से पहले किसी को नहीं पता था। जब 75 वर्ष पूरे हुए 2018 में, तो जो भी लोग जीवित थे आजाद हिंद फौज के, उन सबका गणतंत्र दिवस की परेड में ससम्मान संचलन सबने किया। तो आ, उस समय के, बल्कि याद करिए उस समय दुनिया के जिन 8-10 देशों ने उस सरकार का आ, को मान्यता दी थी, वो उस समय बहुत शक्तिशाली देश थे। वो द्वितीय विश्व युद्ध के बाद स्थिति बदल गई। तो मेरा ये मानना है, जैसे 1946 फरवरी का नौसेना का विद्रोह, दस हजार सैनिक कराची से कलकत्ता से लेके बंबई और मद्रास तक उसमें शामिल हो गए थे। ब्रिटिश सरकार हिल गई थी। आप याद करिए कि जो ब्रिटेन में प्रस्ताव पारित हुआ था वो जून 1948 में भारत को स्वतंत्रता देने का था।
जी।
ये जो 11 महीने प्रीफोन कर दिया गया, उसमें बहुत बड़ा कारण वो 1946 का नौसेना की अपराइजिंग थी। अब ये सब बातें भी ईमानदारी से स्वीकार की जाती तो ये होता कि हाँ भाई, जिस जिस का भी योगदान है, राजनीतिक आंदोलन का योगदान, क्रांतिकारी आंदोलन का योगदान और सैन्य जो संघर्ष था, चाहे रास बिहारी बोस जी, सुभाष चंद्र बोस जी या नौसेना की अपराइजिंग, इन सब का योगदान हम ईमानदारी से स्वीकार करते तो ज्यादा बेहतर होता। कोई बात नहीं, अब गता सुनश्च अगता सुनश्च नान्यम शोचन्ति पंडितः, आप छोड़ दीजिए। अब अमृत काल में हम सब पुरानी बातों को भूलकर अब ईमानदारी से उनको स्वीकार कर लें तो आने वाली पीढ़ियों के लिए अच्छा रहेगा।
प्रमोद तिवारी जी, क्या अब उन चीजों को स्वीकार किया जा रहा है ईमानदारी से? खासकर जब बात प्रधानमंत्री संग्रहालय की होती है तो तमाम प्रधानमंत्रियों का, नेहरू से लेकर मोदी तक, सभी के योगदान को वहां पर रिफ्लेक्ट किया गया है, जिसकी आज पूरी, पूरी देश चर्चा कर रहा है। प्रमोद तिवारी।
देखिए, मे, मेरा तो छोड़ दीजिए आप, सारा देश इस बात से पीड़ा महसूस करता है। ये कौन बोलता है? पिछले सत्तर सालों में जो कमियां हुई हैं, जो गलतियां हुई हैं, दूर करें। आधुनिक भारत के निर्माता पंडित jawahar lal nehru की गलतियां गिनाने का काम कौन करता है? भाजपा। हमारे बड़े काबिल मित्र हैं जो लिखने पढ़ने में मुझसे कहीं ज़्यादा आगे हैं, केसी त्यागी जी, मेरा सौभाग्य है, नमस्कार उनको, कि वो ज़्यादा विस्तृत रूप से इस पर बता सकते हैं। भारतीय जनता पार्टी ने एक गलत परंपरा और प्रथा डाली, चलिए अब भी समाप्त हो जाए तो अच्छा है। नेहरू को, महान नेहरू को, हम तो महान नेहरू कहते हैं, आधुनिक भारत के निर्माता नेहरू को जितना कमतर आंकना की कोशिश की गई और उन लोगों से तुलना की गई जो नेहरू के सामने कहीं नहीं ठहरते हैं, क्योंकि नेहरू ने उस भारतवर्ष को सजाया संवारा जो गुलाम भारत था, जिसके पास अपने निर्माण के लिए कोई कल कारखाने नहीं थे। हम पूरी तरह विदेशी बाजारों पर निर्भर करते थे। हमारे पास सेना नहीं थी, गिनी चुनी सेना जो इतनी भी नहीं थी कि हम उस समय अपनी सीमाओं की हिफाजत कर पाते।
एक सशक्त सेना बनाने में योगदान नेहरू, इंदिरा जी सभी का। मैं तो अटल जी को भी गिनता हूं कि सब एक श्रेष्ठ प्रधानमंत्रियों में अटल जी भी थे और मुझे कहने में कोई संकोच नहीं है, परंतु इसमें कोई दो राय नहीं है कि कमतर करके आंकने की जो ऐतिहासिक भूल भाजपा ने की है वो अक्षम्य है, नहीं करना चाहिए। अब भी उनको चाहिए कि नेहरू जी के योगदान, शास्त्री जी के योगदान, इंदिरा जी के योगदान को सबको स्वीकार करें। राजीव जी का जो योगदान आधुनिक भारत के निर्माण में है स्वीकार करें उसको। मनमोहन सिंह जी ने जो उदारवादी आर्थिक नीति दी उसे स्वीकार करें। तो ये भारत जो बना है सबने मिलकर बनाया है, हर जाति धर्म ने मिलकर बनाया है। अब आप एक नफरत की दीवार जो खड़ी कर रहे हैं, क्या आज़ादी के लिए हमारे हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सारे भाइयों ने मिलकर कुर्बानी नहीं दी है? अगड़े पिछड़े ने मिलकर कुर्बानी नहीं दी है? आज आप जिस तरह से उन्हीं में अलगाववाद पैदा कर रहे हो, वो शुभ संकेत नहीं है देश के लिए। मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूं कि ठीक है, सबको अपना पक्ष रखना है, सुधांशु जी अवश्य रखें, लेकिन नाइंसाफी इस देश में पंडित जवाहरलाल नेहरू के विराट व्यक्तित्व से भाजपा सरकार ने की है, ये मेरा एक निश्चित आरोप।
ठीक है, केसी त्यागी जी, आपका पक्ष, आपको भी लगता है कि वैचारिक विरोध की वजह से आजादी के कुछ जननायकों की विरासत को कम करके आंका गया या दिखाया गया, चाहे प्रधानमंत्री हो कुछ? केसी त्यागी।
देखिए, अमृत महोत्सव के 75वें वर्ष काल में हम आज़ाद भारत की उपलब्धियों का और इतिहास का जिक्र करेंगे। आज का दिन आलोचना करने का या किसी को बी लिटिल करने का नहीं, और इतिहास निर्मित होता है, ये मैन्युफैक्चर नहीं किया जाता कि हम अपनी इच्छाओं से इसका निर्माण करें।
जी।
इतिहास गवाह है कि आज़ादी की लड़ाई के सबसे बड़े नायक महात्मा गांधी थे। आज कई बार गांधी जी पे भी सवाल उठते हैं। जो दुनिया की नोबेल पुरस्कार कमेटी है, जब उससे पूछा गया कि आपने गांधी जी को क्यों नहीं पुरस्कार दिया, तो कमेटी का अध्यक्ष कहता गांधी और ईसा मसीह इससे ऊपर है। लेकिन अपने यहाँ गांधी जी पर भी आवाज उठती है। सुभाष बाबू का अभी मेरे मित्र जिक्र कर रहे थे, उनकी बेमिसाल उपलब्धियां हैं और आजाद हिंद फौज ने नॉर्थ ईस्ट के इलाके में लगभग भारत को आजाद करा दिया था। लेकिन उनके गांधी जी के मतभेद नहीं थे, कार्य प्रणाली को लेकर के फर्क हो सकता है। जब सुभाष बाबू से पूछा गया कि आपके गांधी जी से मतभेद हैं, तो सुभाष बाबू का लिखा हुआ है कि इससे कैसे मतभेद होते हैं। लेटा हुआ ये गौतम बुद्ध लगता है और जब खड़ा हो जाता है तो ये जीसस क्राइस्ट लगता है। तो एक तो आजादी के आंदोलन के इतिहास की कई धाराएं थी, जैसे मुझको भगत सिंह बहुत रोमांचित करता है, जो साढ़े तेईस साल की उम्र में ही फांसी लगा, फांसी खा के मरता है, माफी नहीं मांगता है।
जी।
और कांग्रेस पार्टी का इतिहास गवाह है और देश की आजादी का भी, कि उनकी शहादत के बाद ही रावी नदी के तट पर पूर्ण स्वराज का संकल्प लिया जाता है। उनका भी योगदान है। जो नैविक विद्रोह हुआ था मुंबई में <clears throat> उसका भी योगदान है, सबके योगदान है। लेकिन इस सूत्र की कड़ी के सबसे बड़े नायक महात्मा गांधी है, नंबर एक। नंबर दो, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को जो भारत मिला था उसकी सारी आर्थिक संपदाएं अंग्रेज बर्बाद करके लूट के ले गए। एक कंगाल भारत के प्रधानमंत्री के रूप में जवाहरलाल नेहरू ने झंडा फहराया और <clears throat> वो दूरदृष्टि रखने वाले थे। आजादी की लड़ाई में गांधी जी के बाद सबसे ज्यादा चिंतनशील थे और नए भारत के नवनिर्माण के लिए उन्होंने सपने देखे। उन्होंने यहाँ पे हैवी इंजीनियरिंग के कारखाने खुलाए, स्टील के क्षेत्र में हम हों, आईडीपीएल उन्होंने बनवाया। एक भी दवाई हिंदुस्तान में पब्लिक सेक्टर में नहीं बनती थी। ये पहला मौका था जब आईडीपीएल खुला। भाखड़ा नांगल डैम अगर ना होता तो शायद भारत आज इस खुशहाल मुल्क की श्रेणी में नहीं आता, जहां आज पहले स्थान पर भारत दूध के उत्पादन में है, नंबर वन पे भारत है चावल, गेहूं, गन्ना, मूंगफली, सब्जियों में।
जी।
नंबर दो पर है कृषि उत्पादन में। 403 अरब डॉलर का उत्पादन था पिछले वर्ष। और वहां से लेकर के narendra modi तक सबने अपने अपने तरीके से इस महान भारत को ऊपर उठाने के प्रयास किए। बीच में कुछ झंझावात भी आए हैं, जैसे मैं जरूर जिक्र करूंगा उस आंदोलन का जो जयप्रकाश नारायण के नेतृत्व में चला। जवाहरलाल जी से भिन्न इंदिरा जी के कदम थे लोकतंत्र को कमजोर करने के, जिस पर उस समय के बड़े कवि ने लिखा था, इंदू जी इंदू जी क्या हुआ आपको, सत्ता के नशे में भूल गई बाप को। ये बाबा नागार्जुन की कविता थी। उसके बाद एक गैर कांग्रेसी राजनीति का दौर चला, उसमें चरण सिंह जी से लेकर के देवगौड़ा तक उन्होंने कृषि को अतिरिक्त उत्पादन करा करके देश को आत्मनिर्भर बनाने के प्रयास किए।
जी।
उसके बाद अटल एरा है, जो जवाहरलाल के बाद भारतीय राजनीति का सबसे स्वर्णिम इतिहास में मानता हूं, जहां लोकतंत्र, जहां धर्मनिरपेक्षता, जहां बराबरी, जहां स्वावलंबन, नागरिक आजादी, ह्यूमन राइट्स, ये सब चीजें पंडित जी के, वाजपेयी जी के नेतृत्व में फली फूली। पिछले डेढ़ दशक मोदी जी का है, जिन्होंने भारत को आत्मनिर्भर बनाने के लिए कई तरह के प्रोग्राम भी चलाए, कई तरह के नारे भी चलाए। उनको लेकर के विरोधी दलों में भी कई तरह की मान्यताएं हैं, लेकिन जब संपूर्ण भारत की आजादी के बाद के इतिहास को लिखा जाएगा तो नेहरू से लेकर के मोदी तक सबकी प्रशंसा ज्यादा की जानी चाहिए बजाय आलोचना के।
जी बिल्कुल। सुधांशु त्रिवेदी, एक शिकायत आप लोगों से है कि वर्तमान की चुनौतियों और वर्तमान की समस्याओं के लिए आप नेहरू को आज भी दोष देते रहे हैं। वही प्रमोद तिवारी ने भी कहा कि उनके योगदान को सबसे कम करके भारतीय जनता पार्टी दिखाती है कि सारा दोष नेहरू का, कश्मीर को यूएन ले जाना नेहरू, आज के दौर की समस्याओं के लिए भी नेहरू दोषी हैं, उनके योगदान को आप कम करके आंकते हैं। सुधांशु त्रिवेदी,
देखिए, मैं त्यागी जी के कुछ तकनीकी कारणों से एक बहुत बड़ा हिस्सा नहीं सुन पाया, पर जितना मैंने प्रमोद तिवारी जी का, त्यागी जी का सुना, देखिए दोनों ही मुझसे कहीं अधिक वरिष्ठ हैं भारतीय राजनीति में, इसलिए मैं विनम्रता के साथ थोड़ा अनाधिकार चेष्टा करते हुए उनका उत्तर देने का प्रयास करता हूं।
प्रमोद तिवारी ने कहा जी।
देखिए, प्रमोद जी ने जो बात बोली, हमने कभी नेहरू जी को कमतर नहीं किया, ये सच है, मैं ईमानदारी से स्वीकार करता हूं। आईआईटीज का स्थापना करना, एम्स की स्थापना करना, बोकारो राउरकेला स्टील प्लांट की स्थापना करना, जो अभी त्यागी जी उल्लेख करे थे भाखड़ा नंगल डैम की बात, वह उनका उनका सराहनीय कार्य था, उसका योगदान है। परंतु यह भी एक सत्य है, मैं विनम्रता से कहूंगा, यहाँ पर थोड़ा सा प्रमोद जी ने के तथ्यों को संशोधन करूंगा। हम आज़ाद हुए तो सेना कम नहीं थी सर। 1945 में सेकेंड वर्ल्ड वॉर के समय 25 लाख की भारतीय सेना थी, 25 लाख, क्योंकि अंग्रेज भारतीय सैनिकों का प्रयोग कर रहे थे। हमने दो साल में सब खत्म कर दी और 2-3 लाख पे ले आए। चाइना के पास एयरफोर्स नहीं थी 1947 में, हमारे पास 1932 से थी, क्योंकि ब्रिटिश लेगेसी की वजह से हमारे यहां बहुत ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज थी 1947 में। हथियार हमारे यहां बनते थे, चाइना में एक हथियार नहीं बनता था। परंतु उसके बाद दुर्भाग्य से हमने वो सब हथियार बंद कर दिए, सैनिकों को घर बैठा दिया और कुछ इतना ज्यादा शांति के चक्कर में पड़ गए कि फिर उसका खामियाजा बासठ में भरना पड़ा। और मैं बताता हूं, ड्वाइट आइजनहावर जो अमेरिकन प्रेसिडेंट की प्रेसिडेंशियल आर्काइव में, जेके गैल्ब्रिथ जो भारत में एम्बेसडर थे, उन्होंने लिखा 59 में उन्होंने नेहरू जी से बात करके पूछा कि कितने समय में भारत एटम बम बना सकता है, तो कहा एक साल में। यानी भाभा के नेतृत्व में 1960 में भारत परमाणु विस्फोट करने की स्थिति में था। अगर हो जाता तो बासठ की लड़ाई नहीं होती, पैंसठ की लड़ाई नहीं होती, हम न्यूक्लियर सप्लाई ग्रुप के मेंबर होते, वगैरह वगैरह, वो छोड़ दीजिए। दूसरा मैं कहना चाहता हूं, पर उस समय उन्होंने कहा we believe in atom for peace, ठीक है, अच्छी बात थी, शांति अच्छी है, परंतु यह जग नहीं सुनता दुर्बल जनों का शांति प्रवचन, शीश है उसको झुकाता जो कर सके रिपुमार मर्दन। बाद में शास्त्री जी ने उस पॉलिसी को चेंज किया, इंदिरा जी ने उसको आगे बढ़ाया। तो जहां पर, और दूसरी बात, भारत संयुक्त राष्ट्र संघ में लेके गया आ, कश्मीर का मुद्दा, कब लेके गया? अक्टूबर 1947। संयुक्त राष्ट्र संघ बना कब था? 24 अक्टूबर 1945। मैं विपक्ष के अपने बड़े बड़े विद्वान लोगों से पूछना चाहता हूं, इस पैनल पर नहीं पूरे भारत में, जरा मुझे बता दें कि भारत के कश्मीर के विषय से पहले कौन सा अंतरराष्ट्रीय विषय कश्मीर यूएन में गया था? यूएन की कोई औकात नहीं थी उस समय, यूएन की कोई मान्यता नहीं थी, हमने लेजिटिमेसी दी। दो साल हुए थे सिर्फ यूएन को बने हुए, कोई अंतरराष्ट्रीय कॉन्फ्लिक्ट बता दिया जाए जो कश्मीर से पहले हम वहां लेके गए। तो यह भी कभी-कभी हो जाता है कि अंतरराष्ट्रीय स्तर पर हमने भारी भारी गलतियां की। चीन से तो हमारा सीमा ही नहीं लगती थी, चीन हमारा पड़ोसी नहीं था, हमारा पड़ोसी तिब्बत था। तिब्बत चीन का है मानने को कोई तैयार नहीं था। 1955 में इंडोनेशिया में बांडुंग कॉन्फ्रेंस में नेहरू जी ने वीटो कर दिया कि यदि आप चीन को नहीं बुलाएंगे तो हम बहिष्कार कर देंगे। अब ये सारी गलतियां, तो क्या ये सत्य नहीं है आज चीन हमारा पड़ोसी हो गया, अब इसके लिए क्या करें? तो जो अच्छाई है वो भी स्वीकार करिए, जो कमियां रह गई वो भी स्वीकार करिए, परंतु यह मानना कि सिर्फ अच्छाई मानी जाए, इस विचार से हटना चाहिए। लोकतंत्र में ईमानदारी से स्वस्थ आलोचना होनी चाहिए। अगर आज सरकार, जैसे हम कहते हैं इस समय अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर महंगाई आई, उसका प्रभाव भारत में है, हमें स्वीकार करना पड़ेगा। वैसे आज जो latest रेट आई है उसमें 7.1 से घटकर 6 के आसपास आ गई, उसे स्वीकार करने में कोई गलती नहीं है। परंतु जब हम इनफैलिएबिलिटी के माइंडसेट में आ जाते हैं, यानी कोई ऐसा नेता है जिससे कभी कोई गलती हुई नहीं, कम से कम भूतकाल में जाने के बाद, यानी जब हम भविष्य में जाते हैं, इतिहास में तो विश्लेषण किया जा सकता है, उस समय हो सकता है आदमी को लगे कि यही सही था, बाद में तो विश्लेषण हो सकता है कि चूक हुई, गलती हुई या गलती हुई या भारी गलती हुई। इन सारी बातों के ऊपर ईमानदारी से विचार कर लेना चाहिए। तो मुझे नहीं लगता किसी के प्रति कोई राग द्वेष की बात है, केवल राष्ट्र के हित की बात।
ठीक, प्रमोद तिवारी जी, और शायद इसीलिए Lal Qiley se Goonj में अभी हमने दिखाया कि वाजपेयी जी ने जब पोखरण का श्रेय इंदिरा गांधी जी को दिया, उन्होंने लाल किले की प्राचीर से कहा वाजपेयी जी ने कि नींव इंदिरा जी ने रखी, मैंने इमारत खड़ी करी पोखरण। प्रधानमंत्री narendra modi ने लाल किले की प्राचीर से मई 2014 में जो उनका पहला भाषण हुआ उसमें कहा कि देश के तमाम पूर्व प्रधानमंत्रियों का योगदान रहा, तो योगदान तो सराहा गया सभी का, नेहरू जी से लेकर तमाम प्रधानमंत्रियों का, लेकिन जैसा त्रिवेदी जी ने कहा कि अच्छाई भी है लेकिन कुछ स्वस्थ आलोचना भी होनी चाहिए, यही यही खूबसूरती है लोकतंत्र की। प्रमोद तिवारी जी।
हम एक ऐसे भारत की बात करें जब कुर्बानियों का इतिहास पढ़ा जाए तो ना फिर हम अशफाकुल्ला को भुलाएं, ना देश की आज़ादी के बाद हवलदार अब्दुल हमीद को भुलाएं, हजारों लाखों जो हिंदुओं ने कुर्बानी दी है उसको भी सलाम करें। लेकिन एक आज कोशिश जो हो रही है, इस देश को जो अंग्रेजों ने किया था धर्म के आधार पर बांटने का, आज अगर धर्म के आधार पे थोड़ा भी बिखराव इस देश में आएगा तो कोई सर्वशक्तिशाली नहीं, एक बार बिखराव आ जाएगा तो उस बिखराव को रोकना मुश्किल हो जाएगा और वो भारत के लिए सबसे बुरा दिन होगा। जब तक हम सब जाति और धर्म को संयोजित नहीं करेंगे, एक साथ लेके नहीं चलेंगे, हर किसी को हिंदुस्तानी नहीं बनाएंगे, हिंदुस्तानी के रूप में नहीं मानेंगे, बराबर का अधिकार नहीं देंगे, तब तक हमारी आज़ादी बेमानी हो जाएगी।
जी,
मैंने बहुत दृढ़ता से कहा है, दोहराता हूं, ये प्रवृत्ति रुकनी चाहिए। 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को देश आज़ाद हुआ था, 2014 में देश नहीं आज़ाद हुआ है। जिन लोगों ने कहा आज वो मंत्री पद की शोभा क्यों बढ़ा रहे हैं, इतिहास कौन गलत लिख रहा है, कौन गलत बोल रहा है, क्या बड़े बड़े पदाधिकारी नहीं बोल रहे हैं? मैं नाम नहीं लेना चाहता, ये एक अच्छी चर्चा है। मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूं, आइए हम सब मिलकर सुधांशु जी, त्यागी जी, एक ऐसे भारत का निर्माण करें जो दुनिया का सर्वाधिक शक्तिशाली आत्मनिर्भर भारत हो, जो सपना नेहरू ने देखा था, इंदिरा जी ने देखा था, राजीव जी ने देखा था और महान अटल बिहारी वाजपेयी ने देखा था। कहीं ना कहीं अटल जी का वो अब मिसिंग है मौजूदा सरकार में, उसे फिर लाना चाहिए।
ये
हमें मत आदर्श मानिए, अपने आदर्श को आदर्श मानिए।
जी ये
इन्हीं शब्दों के साथ मैं इतना ज़रूर कहना चाहता हूँ, भारत आने वाले दिनों में कैसा होगा ये आज हम तय करेंगे और इसके लिए हम सबको एक होना पड़ेगा।
यही आरोप बीजेपी लगाती है कि जब आप नाम लेते हैं प्रधानमंत्रियों का तो शास्त्री जी का योगदान आप भूल जाते हैं, नरसिम्हा राव का योग, यही आरोप बीजेपी लगाती है सर।
नाम तो मैंने सुन, नाम तो नरसिंह राव जी का छूट गया, शास्त्री जी का छूट गया, नाम तो छूट गए मनमोहन सिंह जी के, नाम तो छूट गए तमाम नाम।
लाल बहादुर शास्त्री जी,
जब बात हो रही थी, विषय नेहरू का था, हमने अटल जी का नाम लिया, हमने नाम लिया जब शुरू में हुआ मनमोहन सिंह जी के उदारवाद का, और अटल जी का पहली बार भी लिया, दूसरी बार भी लिया। तो अब ये सबका, अब हम नाइनटीन सिक्स से नाइन्टी एट के बीच का देखने लगे कि दो प्रधानमंत्री में गुलजार जी भी हुए, गुजराल जी भी हुए, और हमारे कर्नाटका के प्रधानमंत्री हुए वो जो मुख्यमंत्री थे उस समय।
गुजरात, देवेगौड़ा
तो ये तमाम चीज़ें हैं, इस पर न जाइए।
जी जी
सबका जो कहा है अभी त्यागी जी ने, मैं उसमें जोड़ता हूं कि सबका कुछ न कुछ योगदान रहा है, सबने मिलकर भारत बनाया है और तभी भारत मजबूत और सशक्त हुआ है।
हम्म
मैं सिर्फ ये जरूर कहना चाहूंगा कि जब कमतर करके नेहरू मेरे आदर्श हैं, आइडियल हैं करोड़ों भारतवासियों के, उन पर जब हमला होता है, उनसे कुछ नहीं करते, उन्हीं के गृह मंत्री सरदार पटेल से उनकी तुलना करके नेहरू को छोटा करने की कोशिश करते हैं। सरकार तो ना करे, सरकार का वो दल तो ना करे जो आज सत्तारूढ़ दल है।
ठीक, ठीक सर,
ये मेरे कहने का आशय था।
आपको भी लग जी
शास्त्री जी का जय जवान जय किसान का जो नारा था, जिस तरीके से उन्होंने पाकिस्तान से एक ऐसा युद्ध किया जिससे भारत का सर ऊंचा हुआ, छोगल लहल तक हम पहुंच गए थे, तो उनके योगदान को नहीं भुलाया जा सकता।
जी,
मैं ये बहुत विनम्रता से कहना चाहता हूं, शास्त्री जी महान थे, महान है। मैंने जिक्र किया था, शायद आप भूल गए कि सोमवार को नारा दिया था उन्होंने कि एक दिन का उपवास रखो, मैंने शास्त्री जी का जिक्र किया था।
केसी त्यागी जी, जो सुधांशु त्रिवेदी ने कहा कि योगदान को कोई कम करके नहीं आंक रहा, लेकिन हाँ स्वस्थ आलोचना भी जरूरी है। कश्मीर को यूएन तक ले जाना, उसका बार बार जिक्र अभी बीजेपी करती रही, अभी सुधांशु जी ने किया, या बासठ में हिंदी चीनी भाई भाई और उसके बाद वो चीन ने किस तरह से घुसपैठ की, फिर तिरालीस हजार वर्ग किलोमीटर की जमीन चीन के पास चले जाना, अड़तीस हजार और पांच हजार वो जो अक्साई चीन, तो ये सारी चीजों का जिक्र क्या योगदान को कम करता है या इन चीजों की बात नहीं होनी चाहिए? केसी त्यागी जी।
देखिए, कुछ चीजों पर तटस्थ भाव से भी सोचने की और विचार व्यक्त करने की आवश्यकता होती है। मेरे बाद की पीढ़ी के बहुत विद्वान राजनीतिक लोगों में से हैं सुधांशु त्रिवेदी जी, और मुझे मजा आता है इनके साथ बहस करने में। मैं जब भी बैठते हैं तो हमारी इनकी लंबी बहस होती है।
जी।
लेकिन सुधांशु जी 15 अगस्त 1947 को जब सारे देश के राजे रजवाड़े सरदार पटेल के कहने पर प्रस्ताव पारित कर रहे थे कि हमारे राज्य को केंद्रीय सूबे के साथ, केंद्रीय राज्य के साथ मिलाना चाहिए, उस समय हरि सिंह जी क्या कर रहे थे जम्मू कश्मीर के राजा? उन्होंने क्यों नहीं 15 अगस्त को चिट्ठी लिख करके दी कि इसका भारत में विलय हो जाना चाहिए। अगर 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को हरि सिंह जी ने चिट्ठी लिख करके दे दी होती तो शायद कश्मीर की स्थिति आज ये ना होती। नंबर एक। नंबर दो, उन्होंने किया क्या? उन्होंने पांच सूत्री प्रोग्राम दे दिया पंडित jawahar lal nehru को और पांच सूत्री दे दिया लियाकत अली खान को, जो पाकिस्तान के प्रधानमंत्री थे, कि किस तरह से इसको स्वायत्त रख करके एक संघ के रूप में लिया जा सकता। भारत ने अस्वीकार कर दिया और पाकिस्तान ने स्वीकार कर लिया। कैसी अजब स्थिति हो गई होगी, आप कल्पना करो। नंबर एक। नंबर दो, जो उसकी भूमिका है शेख अब्दुल्ला की, ये मुस्लिम मेजोरिटी स्टेट था। शेख अब्दुल्ला ने जवाहरलाल के साथ खड़े होकर के लाल चौक पर कहा था कि नहीं, हमें गांधी और नेहरू पे यकीन है, हम जिन्ना के थियोक्रेटिक स्टेट में नहीं जाएंगे, हम जवाहरलाल और महात्मा गांधी के सेकुलर स्टेट में रहेंगे।
जी।
तो उनकी भूमिका को भी नजरअंदाज नहीं करना चाहिए। नंबर तीन, <clears throat> प्रमोद तिवारी जी 1947 से लेकर के 1990 कितना लंबा वक्त होता है सरदार पटेल को भारत रत्न देने में।
जी।
उनसे छोट, मैं किसी का नाम नहीं लेना, उसका कद छोटा नहीं करना चाहता, लेकिन आप रामचंद्रन को, जो एक फिल्म एक्टर हैं, उनको भारत रत्न देते हो और सरदार पटेल को उसके बाद देते हो, ऐसा क्यों होता है भाई? अगर ऐसा होता है तो लोगों को फिर तिवारी जी कहने के मौके मिलते हैं। तीसरा, मेरे मित्र ने सवाल उठाया ये इसका बांडुंग कॉन्फ्रेंस का, तो उसका मैं जरूर जिक्र करना चाहता हूं कि 1947-48 के बाद भारत के और चीन के आजाद होने के बाद दो दुनिया बट गई, एक अमेरिका की दुनिया थी, एक रूस की दुनिया थी। भारत ने इन दोनों दुनियाओं से अलग रहने का प्रयास किया और मैं निसंदेह तारीफ करना चाहूंगा jawahar lal nehru की, जिनके नेतृत्व में गुट निरपेक्ष नीति बनी, जिसकी पहली कॉन्फ्रेंस जिसका जिक्र बांडुंग का किया है मेरे मित्र ने, वहां पे हुई।
जी सर।
तो वहां पर हिंदुस्तान को सीटों का मेंबर बनाने के लिए डलेस साहब आते हैं जो विदेश मंत्री हैं उन्नीस सौ बावन में।
जी
जवाहरलाल कहते हैं मुझे किसी मुल्क का नहीं बनना, पाकिस्तान बन जाता है उसका नाटो का मेंबर, सीटों का मेंबर, जिसका बादशाह अमेरिका है।
जी।
और सुधांशु जी 1971 में मत भूलिए, ये अमेरिका ही है जिसके हम लोग कई गीत भी गाते हैं और उसकी विदेश नीति की भी आजकल बड़ी प्रशंसा होती है, जिसने बांग्लादेश बनने से रोकने के लिए हर संभव प्रयास किए।
जी बिल्कुल।
And it was Soviet Union जिसकी मित्रता की वजह से, जिसकी संधि की वजह से बांग्लादेश आजाद हो पाया।
ठीक सर, ठीक सर,
अब हमारा जो अमेरिका प्रेम है, हम हमारा जो रूस के प्रति प्रेम नहीं है, उसको इतिहास के उस दृष्टि से नहीं देखना चाहिए।
ठीक
याद रखना चाहिए कि किस तरह से अमेरिका 30-40 साल तक भारत के विरुद्ध रणनीति बनाने में पाकिस्तान की मदद करता रहा, यह नहीं भूलना चाहिए।
ठीक सर, ठीक सर। एक आखिरी एक आखिरी कमेंट त्रिवेदी जी, मुझे वाइंड अप करना है।
और
एक आखिरी कमेंट, एक मिनट का, सिर्फ एक मिनट का त्रिवेदी जी, समय का थोड़ा सा भाव है। एक मिनट का कमेंट कि पटेल से तुलना करके नेहरू को कम करते हैं। पटेल भी कांग्रेसी, लेकिन पटेल का महिमा मंडन और तुलना करके नेहरू को कम आंकते हैं। ए, एक मिनट का कमेंट जल्दी से त्रिवेदी जी, लास्ट।
मैं ज़्यादा, अगर समय कम है तो मैं सिर्फ इतना बताना चाहता हूँ, 15 अगस्त सैंतालीस को देश आज़ाद हुआ, 2014 को नहीं आज़ाद हुआ। इस संदर्भ में सिर्फ एक फैक्ट बताना चाहता हूँ। लंदन के द गार्डियन अखबार ने 18 मई 2014 को लिखा कि 16 मई 2014 का दिन भारत के इतिहास में एक दूसरी आज़ादी के दिन के रूप में देखा जाना चाहिए। क्यों? उसने लिखा क्योंकि आज़ादी के बाद लंबे समय तक वह विचार, वो मानसिकता, वो व्यवस्थाएं रही जो ब्रिटिश कॉलोनियल राज की लीगेसी थी। पहली बार एब्सोल्यूट सत्ता एक ऐसे विचार के हाथ में आई है जो पूर्णता भारतीय है। मान्यवर, ये हम नहीं कह रहे हैं, ये उस जगह पे कहा गया जिसने हम पे हुकूमत की और जिस धरती पे जाकर अभी कुछ दिन पहले राहुल गांधी जी ने ज्ञान दिया था कि भारत की अर्थव्यवस्था ठीक नहीं थी, जहां मनमोहन सिंह ने जाके कैम्ब्रिज में 2006 में डिग्री लेते हुए अंग्रेजों की प्रशंसा की थी। मैंने सिर्फ एक फैक्ट रखा। दूसरा मैं कहना चाहता हूं, यह बात बिल्कुल सही है जो उन्होंने बात कही उन्नीस सौ सैंतालीस की, तो सर यह भी सही है। पहली बात, अगर शेख अब्दुल्ला आना चाहते थे तो उन सारी बातों का यूएन ले जाने से क्या लिंक था। और दूसरा कारण यह था कि 1946 में शेख अब्दुल्ला ने महाराजा हरि सिंह के खिलाफ आंदोलन चलाया था। जब वो अरेस्ट कर दिए गए तो नेहरू जी ने अंतरिम सरकार के प्रधानमंत्री के रूप में महाराजा हरि सिंह को न सिर्फ दबाव डाला, वो स्वयं कश्मीर गए भी, और उस समय महाराजा हरि सिंह ने उनको अपने हाउस में रोक दिया था, जाने नहीं दिया था।
जी।
और फिर प्रस्ताव यह रखा कि शेख अब्दुल्ला को सदरे रियासत बना दें, यानी कोई व्यक्ति अपने दुश्मन को सदरे रियासत बना दे जिसको जेल में रखे हैं और खुद सामान्य हो जाए। इस ढंग की बहुत सारी विचित्र बातें, अब छोड़िए उन इतिहास की बातों। मैं सिर्फ ये कहना चाहूंगा कि स्वतंत्रता को सार्थक करने, कमर कसें, बलिदान करें, जो पाया उसमें खो न जाएं, जो खोया उसका ध्यान करें।
बहुत बहुत धन्यवाद सुधांशु त्रिवेदी, केसी त्यागी और प्रमोद तिवारी, आप तीनों को स्वतंत्रता दिवस और आज़ादी के अमृत महोत्सव की बहुत बहुत शुभकामनाएं और बहुत बहुत बधाई। बहुत बहुत धन्यवाद सर आप तीनों का।